अगर आप गरीबी रेखा के नीचे हो, आपके बैंक अकाउंट में हर साल 1 लाख रुपया, 8,500 रुपया महीने का खटाखट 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 आता रहेगा। और एक झटके से हिंदुस्तान से हम गरीबी को मिटा देंगे। मजे की बात सुनिए, और उस दिन तक डालेगी जिस दिन तक आप गरीबी रेखा से निकल जाओगे।
अब वो हमें 180 दे रही हैं तो सेटिंग उन्होंने की है कि हमने की है? पहले तो ये क्लैरिटी कर ले। रोना एक ही चीज पे रोना चाहिए, या तो हमारे 400 पार पे रोना रो रहे हैं, या आपने 180 पे रोना रो रहे हैं, या ईवीएम पे रोना रो रहे हैं। ये लोग कंफ्यूज हैं, इनको पता ही नहीं है करना क्या है। हम अगर 400 पार कह रहे हैं तो हम वो इसलिए कह रहे हैं क्योंकि हमें जनता पर भरोसा है और अब हमारे 10 साल की लेगेसी है, जो काम किया है वो हम जनता के बीच में लेके गए हैं। और हम छाती ठोक के कह रहे हैं कि हम 370 और एनडीए 400 पार। इनका तो अभी तक पूरा कैंडिडेट तक नहीं डिक्लेयर हुआ है, ये क्या लड़ेंगे हमसे, क्या खाके? ये तो लड़ने के पहले ही मैदान छोड़ के भाग चुके हैं।
Tejashwi Yadav ने कहा है कि जो लोग संविधान बदलेंगे वो खुद ही बर्बाद हो जाएंगे।
Tejashwi Yadav को पूछिए, आज तक संविधान पढ़ा भी है? नौवीं फेल, संविधान में कितने अनुच्छेद नहीं ये पता है? संविधान संविधान की बात करते रहते हैं। कॉन्स्टिट्यूशन का स्पेलिंग बोलिए तो लिख देने के लिए कैमरा पे, वो भी ना लिख पाएंगे। बोलिए उतना ही बोलो जितनी समझ है।
गृह मंत्री ने भी छत्तीसगढ़ में सुरक्षा बलों को बधाई दी कि जो सफलता मिली है एक बड़े इनकाउंटर में उसको लेकर सफलता दी है। नक्सलवाद और आतंकवाद के खिलाफ लगातार अभियान चलाया जा रहा है।
देखिए, प्रधानमंत्री जी और गृह मंत्री जी का एक कमिटमेंट है जो उन्होंने बिल्कुल इस 5 साल के लिए कहा है कि इस 5 साल में नक्सलवाद को हम जड़ से खत्म कर देंगे। अंतर देख लीजिए आप, छत्तीसगढ़ में हमारी सरकार बनी, केंद्र की सरकार हमारी यहां पे है, डबल इंजन का असर है कि नक्सलों पे पहले दिन से प्रहार शुरू हो गया। और यही कांग्रेस की सरकार थी, यही नक्सल वहां पे पैर फैलाते थे, यही नक्सल वहां धर्मांतरण करवाते थे, भ्रष्टाचार के पैसे से कांग्रेस इनको पालती थी। ये माचिस की डिबियां हैं जिसके 4 कोने हैं, सत्ता, भ्रष्टाचार, नक्सलवाद और धर्मांतरण। यही छत्तीसगढ़ में, मध्य प्रदेश में, यही झारखंड में, यही मॉडल ये लोग चलाते हैं और उस माचिस से सिर्फ आग लगाते हैं। और ये अब हम नहीं होने देंगे।
असम में प्रधानमंत्री गए हैं, वहां पर वो कह रहे हैं कि जो काम 60 साल में कांग्रेस नहीं कर पाई, 10 साल में हमने किया, उन्हें सुरक्षा दी और जो तमाम वादे थी, समस्याएं थी, मोदी की गारंटी आज बोल रही है वहां पर।
सच्चाई यही है।
उत्तर पूर्व क्षेत्रवाद से और आतंकवाद से इतना पीड़ित था, आज उत्तर पूर्व में शांति है, आज उत्तर पूर्व विकास की गंगा बह रही है। सातों राज्यों में आप देख लीजिए, आज रेलवे लाइन पहुंच रही है, एयरपोर्ट बढ़ रहे हैं, वहां पे विकास के काम हो रहे हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर हो रहा है, ऑल वेदर रोड्स बन रहे हैं। कहां से कहां चला गया जो हमने किया, सब जगह शांति हो रही है। मणिपुर में इतने हरकत होने के बावजूद भी आज वहां शांतिपूर्ण माहौल है। आईपीएल इनर परमिट लाइन हमने शुरुआत की है, वहां पे मुख्यमंत्री जी कर रहे हैं, जिसकी कल गृह मंत्री जी ने तारीफ की है। तो ये मोदी की गारंटी ही बोल रही है।
इसके साथ ही सर, उप मुख्यमंत्री डीके शिवकुमार से जब पूछा गया कि राहुल अमेठी से लड़ेंगे कि नहीं, तो वो कह रहे हैं कि वायनाड में जा रहा हूं, उनके लिए प्रचार करूंगा, बाकी जो फैसला है वो सीईसी की जो बैठक होगी उसमें लिया जाएगा।
किसी को ना पता है कि राहुल अमेठी जाएंगे कि नहीं जाएंगे, इसलिए सब कांग्रेसी भाग रहे हैं वहां पे। पहले डीके शिवकुमार और उनके मंत्रियों को बोलिए कि जनता को धमकाना बंद करें कि हमें वोट दो नहीं तो फंड नहीं देंगे। ऐसी कोई राज्य में तरक्की का काम तो किया नहीं, ये कह के कि हमें अपने वादे पूरे करने में पैसे नहीं बचेंगे।
सर, इसके साथ ही आम आदमी पार्टी ने अपना, एक मिनट, ये क्या था, अच्छा छठे नंबर पर है ये रहा। अपने कामों, पार्टी के कामों को दिखाने के लिए आपका राम राज्य वेबसाइट लॉन्च किया।
आम आदमी पार्टी के कितने काम हुए हैं ये दिल्ली जल बोर्ड में जाके देख लीजिए कि इस गर्मी में दिल्ली की 80% जनता को पीने का पानी और घर चलाने के लिए ठीक से पानी की व्यवस्था तक नहीं हो रही है। पानी की सुगमता घट गई है। ये इससे बड़ा फेलियर क्या होगा? ये कहते हैं पानी फ्री है। अरे पानी मिलेगा ही नहीं तो पानी फ्री कहां से? 23,000 करोड़ का ऑडिट नहीं मिल रहा है दिल्ली जल बोर्ड में। हाँ, ये वेबसाइट लॉन्च करते हैं, ये टोटल फ्रॉड साइट है। आम आदमी पार्टी का कोई भी वेबसाइट या आम आदमी खुद फ्रॉड साइट।
परिवारवाद की जो बात करते हैं उस पर अखिलेश यादव कह रहे हैं कि पहले भाजपा ये संकल्प ले कि परिवार वालों को टिकट नहीं देंगे, उन परिवार वालों से वोट नहीं लेंगे।
ऐसा है कि अखिलेश यादव को जानबूझ के परिवारवाद की बात चुभती है। परिवारवाद का क्या मतलब होता है संसद में प्रधानमंत्री जी बता चुके हैं, और उसके बाद भी समझ में नहीं आए तो फिर हम लोग सर फोड़ने नहीं जा रहे हैं, क्योंकि देश की जनता जानती है परिवारवाद क्या होता है। हमारे यहाँ परिवारवाद नहीं चलता है। किसी को नहीं पता है कि जेपी नड्डा जी के बाद अगला अध्यक्ष भारतीय जनता पार्टी का कौन बनेगा। किसी को नहीं पता है कि नरेंद्र मोदी जी के बाद अगला प्रधानमंत्री का उम्मीदवार भारतीय जनता पार्टी से कौन होगा। लेकिन सबको पता है कि कांग्रेस में यह पद किसके लिए आरक्षित है, समाजवादी पार्टी में किसके लिए आरक्षित है, राजद में किसके लिए आरक्षित है, डीएमके में किसके लिए आरक्षित है। तो परिवारवाद यही हुआ।
इसके साथ ही जो राहुल गांधी ने बयान दिया कि एक झटके में हम गरीबी हटा देंगे हिंदुस्तान से, उस पर राहुल गांधी ने कहा कि कोई भी इस पर बात नहीं करता कि हम झटका देकर गरीबी हटा देंगे। पीएम मोदी ने 22 लोगों पर सिर्फ ध्यान केंद्रित किया हुआ है, ये बोल रहे हैं।
राहुल गांधी कुछ कंफ्यूज हो गए। आप आज से ज्यादा नहीं 5 दिन पहले का और उसके पहले पिछले एक साल से निकाल लीजिए राहुल गांधी के भाषण। प्रधानमंत्री देश का पैसा सिर्फ 2 आदमियों को दे रहे हैं, ये मैं नहीं कहता था, राहुल गांधी कहते हैं। आज 2 से 22 हो गए।
उसका कहते हैं क्या, खटाखट खटाखट पैसे आएंगे, गरीबी दूर हो जाएगी। अरे जिस तरह से खटाखट खटाखट बोल रहे हैं ना, उसी तरह फटाफट फटाफट कांग्रेस को गायब कर रहे हैं। और बिल्कुल 2024 में फटाफट फटाफट 4 जून को कांग्रेस गायब हो जाएगी।
जी, आईजी बस्तर भी सुंदर राज कहते हैं कि चुनाव के दौरान उनके द्वारा हिंसक गतिविधि को अंजाम देने की साजिश थी। विधानसभा चुनाव के समय हमने उचित व्यवस्था की थी, इसीलिए वो किसी बड़ी घटना को अंजाम नहीं दे पाए और इस समय भी हमारे पास जो भी संसाधन है वो हमारे लिए काम चल रहा है।
नहीं, देखिए, पुलिस की अपनी एक व्यवस्था होती है और केंद्र सरकार के साथ जो समन्वय अच्छा होता है राज्य सरकार का, और दृढ़ इच्छा होती है कि हमें नक्सलवाद का समाप्त करना है, तो हर तरह से लोग अपना प्रयास करते हैं। इसके लिए पूरी छत्तीसगढ़ पुलिस फोर्स को बहुत बहुत धन्यवाद।
वहीं जहां प्रियंका वाड्रा कह रही हैं 180 सीट, वहीं कर्नाटक के सीएम सिद्धरमैया कह रहे हैं कि बीजेपी 200-220 तक ही जीत सकते हैं, रिपोर्ट उनके पास है, 400 सीट नहीं मिली।
हमारी एक सर्वाई एडवाइस है, एक मुफ्त की सलाह, कांग्रेसी अपने सारे बैठ जाएं, प्रमुख प्रमुख जितने लोग हैं, एक सुर में पहले तय कर लें कि 180 की 220 की 400, तो देखिएगा उसमें से 90% कांग्रेसी कहेंगे कि 400 से भी ज्यादा आ सकती है। और अपना भरोसा नहीं है, दूसरे को ज्ञान दे रहे हैं, पहले अपना देख लें कितना, 30-40 क्रॉस करेंगे इस बार।
वहीं अखिलेश यादव ने यह भी कहा कि चुनाव में भारत गठबंधन ही एक नई उम्मीद है। जैसे कि राहुल गांधी ने अपने घोषणा पत्र में कई ऐसी चीजें कही हैं, गरीबी हटाओ, रोजगार की बात की है, तो देश की जनता।
अब INDIA से नाम बदल के भारत गठबंधन कर दिया। ये कुछ कंफ्यूज हो गए, इनको समझ ही में नहीं आ रहा करना क्या है। और आज बताइए, आज रामनवमी का दिन है, पूरा देश रामनवमी के उसमें मग्न है, सब कोई रामलला की भक्ति में मग्न है। और ये क्या कह रहे हैं, गाजियाबाद टू गाजीपुर, किसको संदेश दे रहे हैं ये? रामगोपाल क्या कह रहे हैं कि पाखंड होता है पूजा करना। रामनवमी के दिन जो रामलला के खिलाफ बोलेगा, ये दोनों शुंभ निशुंभ की तरह ही एक्ट कर रहे हैं। जैसे रामायण में शुंभ निशुंभ थे ना, जिनका अंत किया था, वध किया था राम जी ने, ये शुंभ निशुंभ की तरह एक्ट कर रहे हैं ये लोग। ये इस देश के करोड़ों लोगों की आस्था पर चोट करने वाले लोग हैं और देश इनको भूलेगा नहीं।